गुड मॉर्निंग बच्चों, ट्वेल्थ क्लास की electrochemistry चल रही थी। कमर्शियल सेल यानी कि बैटरीज होती क्या हैं, ठीक है, या सेल क्या है। तो अब आपको पता चल गया जो इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करते हैं उसको सेल बोलते हैं, ठीक है। बैटरीज क्या है, बैटरीज अब आपको पता होना चाहिए, यानी कि देखो आपने सिंपली सेल की रिप्रेजेंटेशन पढ़ी थी दसवीं क्लास में कि एक छोटा सिरा और एक बड़ा सिरा, तो इस प्रकार से रिप्रेजेंट एक स्मॉल एंड है और एक लार्ज है। तो स्मॉल जो है वो नेगेटिव है एंड है, और ये क्या है, पॉजिटिव एंड है, यानी कि छोटा सिरा ऋणात्मक होता है, बड़ा सिरा धनात्मक होता है। यदि इनको दो या दो से अधिक सेलों को सीरीज में कनेक्ट किया जाए, सीरीज में कनेक्ट किया जाए तो उनको क्या बोला जाता है, बैटरीज। तो अब आपको पता चल गया बैटरीज क्या है। Batteries it is the arrangement of the, it is the arrangement of the number of cell. किसका अरेंजमेंट है, नंबर ऑफ सेल का, इन सेल्स का, इन सीरीज में। किसमें है, सीरीज में कनेक्ट किया जाए किसको, नंबर ऑफ सेल्स को, तो उसको क्या बोलते हैं, बैटरीज। क्या बोलते हैं, बैटरीज। कॉमर्शियल सेल जो हैं, जो सेल हैं कॉमर्शियल सेल्स हैं, आर मेनली थ्री टाइप्स। कितने प्रकार के बताए, थ्री टाइप्स के हैं। कितने टाइप्स के हैं, थ्री टाइप्स के। प्राइमरी, ठीक है, प्राइमरी सेल, ठीक है नहीं, प्राइमरी सेल, दूसरा है सेकेंडरी सेल, और तीसरा है आपका फ्यूल सेल। भाई क्या, क्या है, फ्यूल सेल, ठीक है। तो देखो अब प्राइमरी सेल की बात चल पड़ी कि प्राइमरी सेल होता क्या है। फर्स्ट है यानी कि प्राइमरी सेल, ठीक है नहीं, प्राइमरी सेल आप नाम से ही पता चल रहा है कि प्राइमरी सेल्स होते क्या हैं, वो सेल, वो सेल जो रिचार्ज नहीं किए जा सकते, जिसमें रिडॉक्स रिएक्शन एक ही बार होती है, उसको क्या बोलते हैं, प्राइमरी सेल। यानी दो सेल इन विच, इन विच कहते हैं कि in which the redox reactions, redox reaction occurs, ठीक है। तो क्या आ जाएगी, redox reactions occur only once time, once time. या फिर यूँ कहा जा सकता है कि दो द रिएक्शन या दो cells which can not be recharge, ठीक है, which can not be recharge, तो उनको क्या बोलते हैं, प्राइमरी सेल। जैसे अपने दीवार घड़े में यूज करते हैं वो प्राइमरी सेल के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो उनको हम क्या बोलते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, ड्राई सेल। क्या बोलते हैं, ड्राई सेल, ठीक है। या फिर दूसरा एग्जाम्पल इसका मरकरी सेल भाई, ठीक है। मरकरी सेल भी किसी किसी इंस्ट्रूमेंट में ही डाले जाते हैं, ठीक है, बटन सेल के टाइप के होते हैं। वैसे <clears throat> देखो ड्राई सेल है क्या, अब ड्राई सेल की कंस्ट्रक्शन पढ़ेंगे। ड्राई सेल है क्या, तो देखिए ड्राई सेल का आपने याद रखना है, ड्राई सेल कैसे प्रिपेयर किया गया। देखो आपने एक सिलेंड्रिकल जिंक का कंटेनर लेना है। किसका कंटेनर है, जिंक का, ठीक है। Take a cylindrical zinc container. Zinc container ले लिया सिलेंडर के आकार का, क्योंकि आपने देखा होगा कभी जो सेल दीवार गढ़ा के सेल है उसको, उसके ऊपर जो कार्डबोर्ड है उसको हटा करके देखा होगा तो जिंक की परत है। तो जिंक का आपने एक के लेना है, take a cylindrical zinc container which act as a, ये जो जिंक कंटेनर है वो किसकी तरह बिहेव करता है, हमेशा याद रखोगे किसकी तरह बिहेव करता है, क्योंकि ये तो सेल है ना, तो किसकी तरह बिहेव करता है, एनोड की तरह। किसकी तरह, एनोड की तरह। एक ग्रेफाइट रोड, क्योंकि इसके अंदर क्या है कि आपने पढ़ा होगा सुरमा होता है, ठीक है, जिसको बोलते हैं सुरमा, ठीक है, तो यानी कि ग्रेफाइट की रोड होती है। किसकी रोड है, ग्रेफाइट रोड, ठीक है, उसके अंदर तो क्या लिखोगे, a graphite rod placed in the centre, in the centre but not touch with the base. Base के साथ ये टच नहीं होनी चाहिए, ठीक है, बेस के साथ टच नहीं होनी चाहिए। तो ये जो है ये किसकी तरह बिहेव करेगा, कैथोड की तरह, ठीक है। Graphite rod act as a cathode, graphite rod act as a cathode. तो आपने पढ़ा है ही इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज और इसके ऊपर है नेगेटिव चार्ज, यानी जो निचला सिरा है वो क्या है, नेगेटिव चार्ज, और ऊपरला सिरा जो है वो पॉजिटिव चार्ज का, ठीक है। अब देखिए सिलेंडर के अंदर क्या भरना है, the space between the anode and cathode is packed by the paste. इसके अंदर एक पेस्ट डालना है, क्या पेस्ट डालना है वो देखिए, अमोनियम क्लोराइड किसका है, अमोनियम क्लोराइड एंड और किसका, जिंक क्लोराइड का भाई, किसका है, जिंक क्लोराइड का, ammonium chloride and zinc chloride, ठीक है। And graphite rod is surrounded by, graphite की जो रोड है इसके चारों ओर किसका पेस्ट डालना है आपने, इसके चारों ओर जो पेस्ट डालना है, किस चीज़ का पेस्ट डालोगे वो चीज़ आपने स्पेशली याद रखनी है। किसका पाउडर है, एम एन ओ टू, ठीक है, तो M N O two plus में कार्बन पाउडर, प्लस में कार्बन पाउडर, तो याद रखोगे। देखो क्या लिखा, take a zinc से zinc cylindrical zinc container which act as anode and graphite rods are कहते हैं fitted in the middle which behave as क्या है कैथोड, और these two electrode या these मतलब space is filled with paste of the ammonium chloride and zinc chloride and कहता है कि graphite rod is surrounded by the powder of the MnO2 and a carbon, MnO2 and a carbon, ठीक है। तो इसकी तरह भी ये करना है, याद रखना है। तो जब वर्किंग चले तो वर्किंग में क्या है, अब वो याद रखनी है आपने, वर्किंग क्या है इसकी। देखिए वर्किंग कैसे करते हैं वो देखो, अब आपको पता चल गया कि जिंक कंटेनर है, देखो वर्किंग की बात करते हैं तो वर्किंग है क्या, अब आपको पता चल गया एनोड के ऊपर क्या है। एनोड पर देखो भाई हमेशा ही एनोड जिंक का है, तो आपने पढ़ा जिंक क्या काम करता है, लॉसेस द इलेक्ट्रॉन। क्या काम करता है, लॉस द इलेक्ट्रॉन, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का लॉस कर दिया, किसका लॉस कर दिया भाई, इलेक्ट्रॉन का। किसका लॉस कर दिया, इलेक्ट्रॉन का, ठीक है, हमेशा करता है ये तो। उसके बाद बात चल पड़ी, जो इलेक्ट्रॉन है वो आउटर सर्किट के द्वारा किसके ऊपर आ जाएँगे, कैथोड पर। किस पर आ जाएँगे, कैथोड पर। तो अब कैथोड के ऊपर क्या था, आपने पढ़ा किसकी रोड है, ग्रेफाइट की। ग्रेफाइट के अंदर अराउंड सराउंड में क्या है कि देखो एम एन ओ टू, क्या है, एम एन ओ टू। तो ये इलेक्ट्रॉन गेन करे करेगा, ठीक है। लेकिन एक चीज और याद रखो, क्या याद रखनी है उससे पहले देखिए यहाँ क्या है, अमोनियम क्लोराइड, क्योंकि देखो इसमें क्या है, अमोनियम क्लोराइड, क्या है, अमोनियम क्लोराइड, क्या है, अमोनियम क्लोराइड। तो अमोनियम क्लोराइड जो है वो किसमें टूट जाएगा, याद रखो अमोनियम क्लोराइड किसमें टूट जाएगा, अमोनियम आयन और क्या है, क्लोराइड आयन। ये क्लोराइड आयन और ये जिंक आयन आपस में क्रिया करके क्या बना देंगे, जिंक क्लोराइड। क्या बना देंगे, जिंक क्लोराइड। और ये अमोनियम आयन आपस में क्रिया करके एम एन ओ टू के साथ क्रिया करके क्या बनाते हैं, ammonia plus M N O, M N two O three plus में एस टू वाई। तो अमोनिया रिलीज नहीं होता, याद रखना, ठीक है, अमोनिया रिलीज नहीं होता, बट इट रिएक्ट विद क्या है, zinc ion to zinc chloride के साथ क्या है, जिंक क्लोराइड के साथ क्रिया करके क्या बना देता है, क्या बना देगा, जिंक अमोनियम, ठीक है, अमोनियम क्लोराइड, ठीक है, अमोनिया क्लोराइड। देखो भाई ये क्या आ गया, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, क्या आ गया, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। देखो डायमाइन डाइक्लोराइडो और क्या है, जिंक है, ठीक है नहीं। तो वैसे तो यही बारी ठीक रहेगी इसकी ब्रैकेट, क्योंकि ये क्या है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, क्या है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, ठीक है। नाम याद रखियो, डाई, डाई अमाइन डाइक्लोराइडो और जिंक, ठीक है। लास्ट में तो वैसे जिंक एट भी कह कहाँ, इसकी वोल्टेज हमेशा याद रखनी है, कई बार पूछते हैं voltage of the dry cell, dry cell की वोल्ट, वोल्टेज कितनी होती है, वो याद रखनी है आपने, ठीक है। तो कितनी होती है, 1.25 से लेकर के 1.5 वोल्ट तक होती है, ठीक है, 1.25 से 1.5 वोल्ट तक, ठीक है। Thank you.